हेलो और वेल्कम टू माई यूटूब चैनल आई सोनी स्पीकिंग आई होप यू आ दूइंग बैल आप सोब लग अच्छे होंगे आज मुझे बड मिला पढ़ाने के लिए जो मैं न्यूस को मैं रिडिंग कर रहा था तो वोड था एंटाइस इसको मैं कहते हैं एंटाइस का मतलब होता है आप देख रहनी में लुभाना या अपनी और खीचना किसी भी बैकती को कौई चीज दिखा कर अपनी और खीचने साब बच्चों को टॉफी दिए आप उस अपनी और खीचते हैं आप उसको लुभाते टॉफी दे लेगे कर बार बार उसके ज़ंगal इन utampet करना attract करना या charm करना और भी बड ऐसे हो सकते हैं जो इस entice की जगह यूज़ कर सकते हैं लुभाने के sense में अपनी और ठीचने के sense में मैंने यह sentence बनाए हैं sorry पहला sentence है you enticed him इसका मतलब है कि तुमने उसे अपनी और ठीचा या तुमने उसे अपनी और लुभाया प्रित मिन समझ महां आगे किसी चीज को दिखा कर यह चीज को बताकर उसने अपनी और विसे खीच लिया तो सी अच्पीज दो मास्ट हुश्ख को लुभा कर तो सीorg कुछ दिखा व हूं वांत बता कर कुछ देकर कुछ दिखा यजिए एंटाइजिंग कर रहा है वह मुझे अपनी और लुभा रहा है वह मुझे-पनी और खीच रहा हैं आ यह जुदे है सि मेल इंटाइस यू मैंने कहा कि वह तुमें अपनी और खीच लेगी तुम्हें LALA ça कर अगर कुछ ने कुछ अपनी और अकरसित कर लेगी वह तुम्हें लुभाएगी उसको हम कहते हैं सीविल एंटाइस यू नेक्स्ट हमारा जो लिखा हुआ यह आप लिखा हुआ एन इजी प्रे एन इजी प्रे का मतलब होता है जल्दी फुसलने वाला बैकती ऐसा वह बैकती यह बच्चा जल्दी से आपके खाने प्रिचे फिसल जाता है तो आप उसे कहते हैं एन इजी प्रे आप आगे देख रहे हैं लिखा हुआ डोंट एंटाइज हिम बिद स्वीट जब किसी बच्चे को मीठा दिखा कर कोई चीज खाने पिने के लिए के लिए कहा जाता है त तो आपने स्वीट लगा दिया कोई खटी चीज तो आपने खटी के लिए वइड लगा दिया शो कोई स्पाइसी है तो आपने मना कर दे कि उससे आप उसको मत खीजिए उसको मत फुसलाईएगा तो यहां वर्ड लिखा हुआ है डॉंट एंटाइज हिम बिद स्वीट एन झाल